ओम शान्ती आज तारिक है 29 दिसंबर 2020 आज मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाबा ने कहा मीठे बच्चे संगम युक पर तुम ब्राह्मन संप्रदाय बने हो तुम्हें अब मृत्यु लोग के मनुश्य से अमर लोग का देवता बनना है प्रश्न तुम बच्चे किस नौलेज को समझने के कारण बेहत का सन्यास करते हो उत्तर तुम्हें ड्रामा की यथार्थ नौलेज है तुम जानते हो ड्रामा अनुसार अबिसारे मृत्यु लोग को भस्मी भूत होना है अभी यहाँ दुनिया वर्थ नौचे पैनी बन गई है हमें वर्थ पाउंच बनना है इसमें जो कुछ होता है वहाँ फिर हुबहु कल्प के बाद रिपीट होगा इसलिए तुमने इस सारी दुनिया से बेहत का सन्यास किया है गीत आने वाले कल की तुम ओम श्यांति बच्चों ने गीत की लाइन सुनी आने वाला है अमर लोग यहाँ है मृत्यु लोग अमर लोग और मृत्यु लोग का यहाँ है पुरुशोतम संगम युग अब बाप पढ़ाते हैं संगम पर आत्माओं को पढ़ाते हैं इसलिए बच्चों को कहते हैं आत्म अभिमानी हो बैठो यहाँ निश्य करना है हमको बेहत का बाप पढ़ाते हैं हमारी M-object यहाँ है लक्ष्मी नारायन या मृत्यु लोग के मनुश्य से अमर लोग का नहीं सुनी न किसको कहते हुए देखा जो कहे बच्चों तुम आत्म अभिमानी हो बैठो यहाँ निश्य करो कि बेहत का बाप हमको पढ़ाते हैं कौन सा बाप बेहत का बाप निराकार शिव अभी तुम समझते हो हम पुरुशोतम संगम युक पर हैं अभी तुम ब्रहमन संप्रदाय बने हो फिर तुमको देवता बढ़ना है पहले शुद्र संप्रदाय के थे बाप आकर पत्थर बुद्धी से पारस बुद्धी बनाते हैं पहले सतोपरधान पारस बुद्धी थे अब फिर बनते हैं ऐसे नहीं कहना चाहिए कि सत्युग के मालिक थे सत्युग में विश्य के मालिक थे फिर चुरासी जनम ले सीड़ी उतरते उतरते सतो परधान से सतो रजो तमों में आए हैं पहले सतो परधान थे तो पारस बुद्धी थे फिर आत्मा में खाद पड़ती है मनुष्य समस्ते नहीं बाप कहते हैं तुम कुछ नहीं जानते थे ब्लाइंड फेथ था सिवाए जानने के किसकी पूजा करना वायाद करना उसको ब्लाइंड फेथ कहा जाता है और अपने स्रेष्ट धरम, स्रेष्ट करम को भी भूल जाने से वह करम भरस्ट, धरम भरस्ट बन पड़ते हैं भारतवासी इस समय द्यावी धरम से भी भरस्ट हैं बाप समझाते हैं वास्तम में तुम हो प्रवृत्ती मार्ग वाले वही देवताईं जब अपवित्र बनते हैं तब देवी देवता कह नहीं सकते इसलिए नाम बदल हिंदू धरम रख दिया है यहाँ भी होता है ड्रामा प्लैन अनुसार सभी एक बाप को ही पुकारते हैं हे पतितपावन आओ वह एकी गौड फादर है जो जनम मरन रहित है ऐसे नहीं कि नाम रूप से न्यारी कोई चीज है आत्मा का वा परमात्मा का रूप बहुत सुक्ष्म है जिसको स्टार वा बिंदू कहते हैं शिव की पूजा करते हैं शरीर तो है नहीं अब आत्मा बिंद पूजा के लिए समझते हैं शिव की पूजा करते हैं परंतु उनका रूप क्या है वह नहीं जानते यहाँ सब बातें बाप इसमें ही आकर समझाते हैं बाप कहते हैं तुम अपने जनमों को नहीं जानते हो 84 लाख योनियों का तो एक गपोड़ा लगा दिया है अब बाप तुम बच्चों को बैट समझाते हैं अभी तुम बरहामन बने हो फिर देवता बनना है कलयोगी मनुश्य है शुद्र तुम बरहामनों की M आपचेक्ट है मनुश्य से देवता बनने की यहाँ मृत्यू लोग पतित दुनिया है नए दुनिया वह थी जहां यह देवी इतनाएं राज्य करते थे, एक ही इनका राज्य था, यह सारे विश्य के मालिक थे, अभी तो तमो परधान दुनिया है, अनेक धरम है, यह देवी देवता धरम प्रायह लोप हो गया है, देवी देवताओं का राज्य कब था, कितना समय चला, यह वर्ल्ड की हिस्ट्री कोई नहीं जानते, बाप ही आकर तुमको समझाते हैं, यह है गौड फादरली वर्ल्ड युनिवरस्टी, जिसकी M अबचेक्ट है, अमर लोग का देवता बनाना, इनको अमर कथा भी कहा जाता है, तुम इस नौले से देवता बन काल पर जीत पाते हो, वहां कभी काल खा न नहीं, अभी तुम काल पर जीत पहन रहे हो, ड्रामा के प्लान अनुसार, भारतवासी भी पाँच वरश या दस वरश का प्लान बनाते हैं न, समझते हैं हम रामराज्य स्थापन कर रहे हैं, बेहद के बाप का भी प्लान है, रामराज्य बनाने का, वहां तो सब हैं मनुश्य तो रामराज्य स्थापन करना सके, रामराज्य कहा ही जाता है सत्युक को, इन बातों को कोई जानते नहीं है, मनुश्य कितनी भक्ती करते हैं, जिस्मानी यात्राएं करते हैं, दिन अर्थात सत्युक तरेता में इन देवताओं का राज्य था, फिर रात में भक्ती मार्ग शुरू होता है सत्युग में भक्ती नहीं होती है ज्यान भक्ती वेराग्य यह बाप समझाते हैं वेराग्य दो प्रकार का है एक है हठ योगी निवृत्ती मार्ग वालों का वहाँ घर बार छोड़ जंगल में जाते हैं अब तुमको तो बेहद का सन्यास करना है सारे मृत्यू लोग का बाप कहते हैं यह सारी दुनिया भस्मी भूत होने वाली है ड्रामा को बहुत अच्छी रीती समझना है जो मिसल टिक टिक होती रहती है जो कुछ होता है फिर कल्प पांच हजार वर्ष बाद हूब हूब रिपीट होगा इसको बहुत अच्छी रीती समझ कर बेहद का सन्यास करना है समझो कोई विलायत जाते हैं कहेंगे वहां हम यह नौलेज पढ़ सकते हैं बाप कहते हैं हाँ कहां भी बैर तुम पढ़ सकते हो इसमें पहले साथ रोज का कोर्स लेना पढ़ता है बहुत सहज है आत्मा को सिर्फ यह समझना होता है हम सतो परधान विश्य के मालिक थे तब सतो परधान थे अब तमो परधान बन गए हैं 84 जनमों में बिलकुल ही वर्थ नौचे पैनी बन पड़े हैं अब फिर हम पाउंड कैसे बने अब कल युग है फिर जरूर सत्युग होना है बाप कितना सिंपल समझाते हैं साथ दिन का कोर समझना है कैसे हम सतो परधान से तमो परधान बने हैं काम चिता पर बैट तमों परधान बने है, अब फिर ज्ञान चिता पर बैट सतों परधान बनना है, वर्ल्ड की हिस्ट्री जियोग्राफी रिपीट होती है, चक्र फिरता रहता है ना, अभी है संगम यूग फिर सत्यूग होगा, अभी हम कल्योगी विश्यस बने हैं, सो फिर सत्योगी वाइसलेस कैसे बने, उसके लिए बाप रास्ता बताते हैं, पुकारते भी हैं, हमारे में कोई गुण नहीं है, अब हमको ऐसा गुणवान बनाओ, जो कल्प पहले बने थे, उन्हों को ही फिर बनना है, बाप समझाते ह पहले पहले तो अपने को आत्मा समझो, आत्मा ही एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है, अभी तुमको देही अभिमानी बनना है, अभी ही तुम्हें देही अभिमाने बनने की शिक्षा मिलती है, ऐसे नहीं तुम सदैव देही अभिमानी रहेंगे, नहीं, सत्योग में तो नाम शरीर के रहते हैं, लक्ष्पी नारायन के नाम पर ही सारी कारोबार चलती है, अभी यहाँ है संगम युग, जबकि बाप समझाते हैं, तुम नंगे अशरीरी आई थे, फिर अशरीरी बन वापिस जाना है, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, यहाँ है रुहानी आत्मा अपने रुहानी बाप को याद करती है, बाप को याद करने से ही बाप भस्म हो जाएंगे, इनको योगगनी कहा जाता है, याद तो तुम कहां भी कर सकते हो, साथ रोज में समझाना होता है, यह स्रिस्टी चक्र कैसे फिरता है, कैसे हम सेड़ी उतरते हैं, अब फि इस एक ही जनम में चड़ती कला होती है विलायत में बच्चे रहते हैं वहां भी मुरली जाती है यह स्कूल है ना वास्त में यह है God Fatherly University गीता का ही राजयोग है प्रंतु श्री कृष्यन को भगवान नहीं कहा जाता ब्रह्मा विष्णो शंकर को भी देवता कहा जाता है अभी तुम पुरुशार्थ कर फिर सो देवता बनते हो प्रजा पिता ब्रह्मा भी जरूर यहां होगा ना प्रजा पिता तो मनुश्य है ना प्रजा जरूर यहां ही रची जाती है हम सो का अर्थ बाप ने बहुत सहज रिती समझाया है भक्ती मार्ग में तो कह देते हम आत्मा सो परमात्मा इसलिए परमात्मा को सरव्यापी कह देते बाप कहते हैं सब में व्यापक है आत्मा मैं कैसे व्यापक होंगा तुम मुझे बुलाते ही हो हे पतित पावन आओ हमको पावन बनाओ निराकार आत्माएं सबाकर अपना-पना रत लेती है हर एक अकाल मूरत आत्मा का तक्त है यह तक्त कहो अत्वा रत कहो बाप को तो रत है नहीं वहा निराकार ही गाया जाता है न सुक्ष्म शरीर है न स्थूल शरीर है निराकार खुद रत में जब बैठे तब बोल सके रत बिगरपतितों को पावन कैसे बनाएंगे बाप कहते हैं मैं निराकार आकर इनका लोन लेता हूँ टेंपरेरी लोन लिया है इनको भाग्यशाली रत कहा चाता है बाप ही स्रिस्टी के आदी मद्य अंत का राज बताए तुम बच्चेओं को तरिकाल दर्शी बनाते हैं और कोई मनुश्य यह नौलेज जान नहीं सकते इसमें सब नास्तिक हैं बाप आकर हस्तिक बनाते हैं रचईता रचना का राज बाप ने तुमको बताया है अब तुम्हारे सिवाए और कोई समझा न सके तुम ही इस ज्ञान से फिर यह इतना उचपद पाते हो यह ज्ञान सिर्फ अभी ही तुम ब्राह्मनों को मिलता है बाप संगम पर ही आकर यह ज्ञान देते हैं सदगती देने वाला एक बाप ही है मनुश्य मनुश्य को सदगती दे ना सके वह सब गुरु है भक्ति मार्ग के सदगुरु एक ही है उनको कहा जाता है वह सदगुरु वह इनको पार्शाला भी कहा जाता है M-object नर से नारायन बढ़ने की है वहाँ सब हैं भक्ती मार्ग की कथाएं गीता से भी कोई प्राप्ती नहीं होती बाप कहते हैं मैं तुम बच्चों को सम्मुखा कर पढ़ाता हूं जिससे तुम यहाँ पद पाते हो इसमें मुख्य है पवित्र बढ़ने की बात बाप की याद में रहना है इसी में ही माया विखन डालती है तुम बाप को याद करते हो अपना वर्सा पाने के लिए यहाँ नौले सब बच्चों के पास जाती है कभी भी मुरली मिस ना हो मुरली मिस हुई गोया अपसेंट पड़ जाती है मुरली से कहां भी बैठे रिफ्रेश होते रहेंगे श्रीमत पर चलना पड़े बाहर में जाते हैं तो बाप समझाते हैं पवित्र जरूर बढ़ना है वैशनव होकर रहना है वैशनव भी दो परकार के होते हैं वैशनव वलभाचारी भी होते हैं परंतु विकार में जाते हैं पवित्र तो है नहीं तुम पवित्र बन विश्णु वन्शी बनते हो वहां तुम वैशनव रहेंगे विकार में नहीं जाएंगे वहां है अमर लोग यहां है मृत्यू लोग, यहां विकार में जाते हैं, अभी तुम विश्णुपूरी में जाते हो, वहां विकार होता नहीं, वहां है वाइसलेस वर्ल्ट, योग बल से तुम विश्य की बादशाही लेते हो, वहां दोनों आपस में लड़ते हैं, माखन बीच में तुमको मिल तुम अपनी राजधाने स्थापन कर रहे हो, सभी को यही पैगाम देना है, छोटे बच्चों का भी हक है, शिबाबा के बच्चे है ना, तो सबका हक है, सबको कहना है, अपने को आत्मा समझो, माबाप में ग्यान होगा तो बच्चों को भी सिखाएंगे, शिबाबा को इसमें पढ़ाई बहुत अच्ची चाहिए, विलायत में रहते भी तुम पढ़ सकते हो, इसमें किताबादी कुछ भी नहीं चाहिए, कहां भी बैठे तुम पढ़ सकते हो, बुद्धी से याद कर सकते हो, यहाँ पढ़ाई इतनी सहच है, योग अत्वा याद से बल मिलता तुम अभी विश्य का मालिक बन रहे हो, बाप राजयोग सिखा कर पावन बनाते हैं, वह है हठयोग, यह है राजयोग, इसमें परहेज बहुत अच्छी रिती चाहिए, इन लक्षमी नारायन जैसा सरवगुण संपन बनना है न, खान पान की भी परहेज चाहिए, और दूस अगर राजाई प्राप्त करने के लिए, अगर राजाई न लि तो गरी बन जाएंगे, श्रीमत पर पोरा चलने से स्रेष्ट बनेगे, ब्रस्ट से स्रेष्ट बनना है, उसके लिए बाप को याद करना है, कल्प पहले भी तुमने ही यह ज्यान लिया था, जो फिर अब ले सत्यूग में और कोई राज नहीं था उसको कहा जाता है सुखधाम अभी यहां है दुखधाम और जहां से हम आत्माई आई हैं वह है शान्ती धाम शे बाबा को वंडर लगता है दुनिया में मनुश्य क्या क्या करते हैं बच्चे कम पैदा हो उसके लिए भी कितना माथा मारते रहते हैं समझते नहीं यह तो बाप का ही काम है बाप जट एक धरम की स्थापना कर बाकी सबनेक धरमों का विनाश करा देते हैं एक धक से वो ल दवाई है एक धरम की स्थापना होनी है वह समयाय का सब कहेंगे यह तो पवित्र बन रहे हैं फिर दवायादी की भी क्या दरकार है तुमको बाबा ने ऐसी दवाई दी है मन मना भव की जिससे तुम 21 शनमों के लिए पवित्र बन चाते हो अच्छा मीठे मीठे सिकीलदे प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुट मार्निंग रुखानी बाप की रुखानी बच्चों को नमस्ते हम रुखानी बच्चों की रुखानी बाप दादा को याद प्यार गुट मार्निंग और नमस्ते धारना के लिए मुख्यसार नमबर एक पवित्र ब करने के लिए श्रेमत पर जरूर चलना है नमबर दो मुरली से स्वयम को रिफ्रेश करना है कहां भी रहते सतो परधान बनने का पुरुशार्थ करना है मुरली एक दिन भी मिस नहीं करनी है वर्दान जुदाई को सदाकाल के लिए विदाई देने वाले स्नेही स्वरूप जो स्नेही को पसंद है वही स्नेह करने वाले को पसंद हो यही स्नेह का स्वरूप है चलना खाना पीना रहना स्नेही के दिल पसंद हो इसलिए जो भी संकल्प वाकरम करो तो पहले सोचो कि यह स्नेही बाप के दिल पसंद है ऐसे सच्चे स्नेही बनो तो निरंतर योगी योगे बन चाएंगे यदि सनेही सुरूप को समान सुरूप में परिवर्तन कर दो तो अमर्भव का वर्दान मिल जाएगा और जुदाई को सदाकाल के लिए विदाई मिल जाएगी श्लोगन स्वभाव इजी और पुरुशार्थ अटेंशन वाला बनाओ शुक्रिया बाबा शुक्रिया अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि डेली शिप बाबा मुरली आपके पास सबसे पहले पहुंचे अच्छा ओम श्यांती